Hi friends, मैं pavinderkhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम है राहुल पंत जी की वीडियो रिकमेंडेशन। उन्होंने जिस गेम के ऊपर मुझसे वीडियो बनाने के लिए कहा है वो है सन 1970 की, Rashid Nezhmetdinov versus Aleksander Nikitin. मैं शुरू करता हूँ। बहुत गजब की गेम है। राशिद की गेम में सबसे खास बात है कि वो सिंपल से सिंपल पोजीशन में भी बहुत कॉम्प्लेक्स मूव ढूंढ कर निकाल लेते हैं। ई फोर के साथ यहाँ राशिद ने शुरू किया। सिसिलियन अलेक्जेंडर का रेस्पॉन्स यहाँ निकितिन का आया। नाइट एफ थ्री हुआ, D six, D four, C takes D four, knight queen takes D four, मैं knight takes D four expect कर रहा था यहाँ पर। खैर चलिए, नाइट सी सिक्स, बिशप आया बी फाइव स्क्वायर पर, नाइट हो चुका थोड़ी देर के लिए pin, bishop D seven, bishop takes C six, bishop takes C six, then हुआ सी फोर, नाइट डेवलप हुआ, प्रेशर बना इस ई फोर पॉन पर, तो नाइट से ही इसका डिफेंस हुआ जी सिक्स, और उसके बाद यहाँ कैसल आया राशिद का। और ब्लैक यहाँ क्या करने वाला है, बिशप को डेवलप करेगा, ऑब्वियस है, बिशप जी सेवन और रुक आया ई वन स्क्वायर पर। ऑब्वियस है कि अगले मूव में कहीं ना कहीं जब कैसल होगा तो प्रॉब्लम्स बढ़ सकती हैं, वो दिखाऊंगा कैसे। कैसल यहाँ ब्लैक ने किया, queen I D two square पर, then rook C eight, H three, then हुआ B six, knight D four, bishop पर अटैक, बिशप भाग गया वापस ए एट स्क्वायर पर, then हुआ B three, queen I D seven square पर, bishop B two, rook attack goes to D eight और नाइट आया डी फाइव स्क्वायर पर। फ्रेंड्स यहाँ तक गेम बिल्कुल परफेक्ट चल रही है। वाइट के पास स्पेस देखिए कितना है, लगभग आधे बोर्ड को वाइट यहाँ पूरी तरह से डोमिनेट कर रहा है। ब्लैक बिल्कुल थोड़ी क्रैम्प्ड पोजीशन में है, लेकिन ब्लैक ने यहाँ किया E six, knight aggressive position पे आ गया, हटा लो इसको यहाँ से, बहुत परेशान करेगा आने वाले समय में। लेकिन सामने खेल रहे हैं राशिद। क्या आप एक नाइट पर पॉन रखते हैं, हम आपके पॉन पर ही अपना नाइट लगा लेते हैं, जिस नाइट को आपको लेने की इच्छा है वो वाला नाइट आप ले लीजिए। फ्रेंड्स अब यहाँ ऑप्शंस कितनी है। पहली option E takes D five की, अगर यहाँ से ये गेम आगे बढ़ेगी तो वाइट ऑब्वियस है नाइट एक्स जी सेवन ही करेगा और आपको ये नाइट के साथ इश्यूज समझ में आ जाएंगे। किंग टेक्स जी सेवन का मतलब होगा क्वीन डी फोर और फिर दोबारा उसी पिंड नाइट, यानी कि जो नाइट दिया है वो बढ़िया तरीके से उन्हें वापस चेकमेटिंग थ्रेट जैसे सिचुएशन से वापस मिलेगा। क्वीन ई सिक्स जैसा मूव चला जाएगा, then E takes D five और क्वीन को एफ फाइव स्क्वायर पर ले जाकर यहाँ इस नाइट की डिफेंस में रखा जा सकता है। लेकिन उसके बाद आने वाले मूव्स किस तरह के होने वाले हैं वो प्रेशर को और ज़्यादा बढ़ाएंगे। खैर चलते हैं यहाँ दूसरी ऑप्शन पर। दूसरी ऑप्शन अगर यहाँ ब्लैक ई टेक्स एफ फाइव की चुनता है तो सिचुएशन और वर्स्ट हो जाती है। क्यों हो जाती है, आप यहाँ इस फॉक को देखिए जो लगने वाली होगी।
और बिल्कुल ऑब्वियस है कि एफ सिक्स स्क्वायर पर वाइट विनिंग है, knight takes F six check ही पहले करना पड़ेगा, अदरवाइज बिशप से नाइट एलिमिनेट हो जाएगा। Bishop takes F six, bishop takes F six और अगले मूव में क्या इसे हम चेकमेटिंग थ्रेट कह सकते हैं? हाँ, लेकिन सिचुएशन मेरे ख्याल से संभाली जा सकती है। क्वीन ई एट पहले यहाँ ब्लैक करेगा ही करेगा, ताकि जैसे ही क्वीन यहाँ इस एच सिक्स स्क्वायर पर आए तो सिचुएशन को थोड़ा कंट्रोल किया जा सके। लेकिन चलते हैं अब एक्चुअल गेम पर। तो यहाँ पर निकितिन ने देख लिया कि अब उनके हाथ में सिचुएशन नहीं है। उन्होंने कहा कि नाइट एलिमिनेट करता हूँ बिशप टेक्स डी फाइव से, और ऐसा करने के बाद कम से कम जो एफ सिक्स स्क्वायर पर प्रेशर बना हुआ है इससे थोड़ा सा लाइफ ईजी हो जाएगी। Knight x G seven obvious है, होना ही है, और दूसरा कोई मूव था भी नहीं। लेकिन अगर यहाँ किंग टेक्स जी सेवन अभी इमीडिएटली कर लिया तो ई टेक्स डी फाइव, और उसके बाद हम्म, फिर वही सिचुएशन रहेगी, लेकिन इस बार ई पॉन आगे पुश हो जाएगा। सिचुएशन कंट्रोल में थी। खैर, यहाँ ब्लैक ने अपने इस ई पॉन को पहले आगे पुश किया और ये जो बिशप की फायरिंग लाइन है ना, इससे बंद किया, क्योंकि प्रॉब्लम यही कर रहा है। E takes D five, metal actions को इक्वल किया, king takes D seven, then हुआ एफ फोर, और वही स्ट्रेटेजी, इस ई पॉन को हटाओ, कुछ भी करके हटाओ। तो ब्लैक के लिए बेस्ट सुटेबल ऑप्शन थी कि किंग को कम से कम हटा लिया जाए बिशप की फायरिंग लाइन से। खैर, यहाँ थोड़ी सी गलती मेरे हिसाब से निकितिन से हुई, उन्होंने अपने नाइट को हटाया। ऐसा करने के बाद E takes F five, D takes F five, rook takes F five, bishop से चेक नहीं दिया। बिशप से चेक, अच्छा एफ पॉन भी आगे पुश होता, वही प्रॉब्लम होती। खैर एफ पॉन तो अभी भी आगे पुश हो गया, रुक पर अटैक बना, और अब क्या करें, रुक को एक कदम आगे पुश करते हैं। मैं अगर होता इस सिचुएशन में तो एग्जैक्टली यही करता, लेकिन राशिद ने यहाँ क्वीन को ई थ्री स्क्वायर पर प्लेस किया और अपना रुक किया है रुक सेक्रीफाइस। फ्रेंड्स, क्या ये जस्टिफाइबल है? क्योंकि किंग के भागने के लिए स्क्वायर्स बहुत अवेलेबल है। एफ टेक्स ई फाइव हुआ, क्वीन टेक्स ई फाइव चेक के साथ हुआ। और अब क्या किया जाए, इस किंग के जाने के लिए कौन कौन से स्क्वायर अवेलेबल है? I don't think बिल्कुल भी एच सिक्स स्क्वायर अवेलेबल ही नहीं है। आप इसे आउट ऑफ द क्वेश्चन मान लीजिए, बिशप को मूव से चेक आ जाएगा तो किंग ले जाते हैं जी एट स्क्वायर पर, जो कि चला नहीं गया था। यहाँ से अगर ये गेम आगे बढ़ेगी तो क्वीन एच एट चेक होगा ही होगा। किंग को एफ सेवन स्क्वायर पर जाएगा और उसके बाद आएगी रुक से चेक देने की बारी, और किंग को जाना पड़ेगा ई फाइव में। उसके बाद क्वीन से चेक आएगी और गेम को कितनी खतरनाक सिचुएशन में पहुंचा देगी आपको नजर आ गया होगा। तो चलिए, यहाँ पर Aleksander Nikitin ने पहले अपने किंग को एफ सेवन स्क्वायर पर ले लिया और यहीं से इस गेम को आगे कंटिन्यू करते हैं। अब वैसा है कि वाइट का मूव क्या था, रुक से चेक देने का। अब इस चेक से देने के बाद आप देखिए कि इस किंग के जाने के लिए स्क्वायर ही अवेलेबल नहीं है। Queen F five is only solution, लेकिन वो टेम्परेरी है क्योंकि रुक टेक्स एफ फाइव, क्वीन गई सबसे पहले, तो जी टेक्स एफ फाइव होने के बाद अगर हम आफ्टर मैथ करेंगे, दो रुक के सामने एक क्वीन, नाइट के सामने बिशप, लेकिन ये जो पॉन्स की भीड़ है, दो पॉन्स एक्स्ट्रा हैं वाइट के पास, इसको तो टैकल कर ही नहीं सकते। ऊपर से एक और पॉन गया, Queen takes F five check, और यहाँ इस मूव के बाद फाइनली Aleksander Nikitin ने रिजाइन कर दिया। फ्रेंड्स, रेजिग्नेशन का रीज़न देखिए, सिचुएशन इतनी ख़राब है यहाँ से इस गेम में कि अगर ब्लैक अपने किंग को किसी भी डार्क स्क्वायर पर लेकर जाता है तो बिशप से आएगी चेक, जो चेकमेट करने के लिए काफ़ी रहेगी। किंग को जी एट स्क्वायर पर ले जाते हैं, क्वीन से चेक, किंग को ले जाते हैं एफ एट स्क्वायर पर, बिशप से चेक आ जाएगी। इस चेक से बचने के लिए क्या करना पड़ेगा, रुक को ही लगाना पड़ेगा और कोई सोल्यूशन नहीं है। Queen F five check, king E seven, queen takes H seven check, then king को वापस ले गए एफ एट स्क्वायर पर, then bishop takes C five check, B takes C five, queen takes A seven, और ये एक मात्र जो पॉन बचा हुआ है इस गेम में अगले मूव में वो भी खत्म हो जाएगा चेक देने के साथ ही। वेल फ्रेंड्स, काफ़ी गजब की कॉम्प्लेक्स सिचुएशन यहाँ पर Rashid Nezhmetdinov ने इस गेम में क्रिएट कर रखी थी। मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को भी ये गेम ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.